Hi students, welcome to Disha Hindi classes. आज हम इस वीडियो में राष्ट्रभाषा के बारे में जानेंगे। राष्ट्रभाषा किसे कहते हैं? राष्ट्रीय भाषा यानी देश की भाषा, उसे हम क्या कहते हैं? देश की भाषा। देश को एक एकता के सूत्र में बांधने के लिए जिस भाषा का उपयोग करते हैं वह जो कहलाता है राष्ट्रभाषा। यह भाषा हमें मानसिक संतोष भी, संतोष की अनुभूति भी करवाता है। किसी देश की राष्ट्रभाषा उस देश की बहुसंख्यक मतलब बहुत सारे लोग जो भाषा को बोलते हैं उसी भाषा को राष्ट्रभाषा का राष्ट्रभाषा घोषित करते हैं। किसी देश की राष्ट्रभाषा वही हो सकती है जिस देश में संस्कृति और साहित्य मतलब रहन सहन गहरा संबंध होता था, उससे गहरा संबंध होता है, उस भाषा को ही बहुसंख्या मतलब बहुत सारे लोग बात करते हैं उसी को राष्ट्रभाषा कहलाता है। कविवर रविंद्रनाथ टैगोर ने भारत को महान महामानवों का समुद्र कहा है। यहाँ पर भाषा परिवार की भाषा बोलने वाले मिलते हैं, जैसे कि भारोपीय, द्रविड़, आस्ट्रिक, सामी और भोटी चीनी। यह द्रविड़ भाषा का जन्म ईसा पूर्व तीन हज़ार से तीन हज़ार से लेकर दो हज़ार के बीच में बताया जाता है उसका जन्म, और आर्य भाषा का चार हज़ार ईसा पूर्व से पूर्व का माना जाता है। जाति, धर्म, भाषा की दृष्टि से भारत में भेदभाव की भावना रहा है, जाति और भाषा की दृष्टि से। किंतु इसी भेदभाव के बीच एकता भी जन्म लेती है। एकता यानी एक साथ रहना, मिलजुल कर रहना। इतिहास भी गवाह है कि जब जब हम अनेकता को लेकर मतलब जाति धर्म के प्रति हम जब भी संघर्ष करते हैं तो भाषा ही हमें एक सूत्र में बांधता है। अनेकों भाषाओं के बीच एक Hindi ऐसी भाषा है जो अनेकता को एकता के सूत्र में बांधता है। संस्कृत के पश्चात पाली, प्राकृत और अपभ्रंश और Hindi इसी प्रक्रिया के परिणति है। सत्य तो यही है कि भाषा क्षेत्र विशेष से नहीं बल्कि पूरे राष्ट्र की भाषा बनती रहती है। जैसे कि अंग्रेज शासक मतलब अंग्रेजों ने जब हम पर शासन किया था, समस्त वहाँ पर भारत बो, बोलचाल की भाषा क्या थी भारत में? Hindi थी। और जब मुसलमानों ने आक्रमण किया था, जब भी क्या था, अरबी और फारसी था। तो ये सारे मिलजुल कर हम क्या हो गया, Hindi भाषा को पूरा स्वतंत्र कर दिया गया। और वह फलस्वरूप यही हो गया कि Hindi और हिंदीतर क्षेत्रों में रचनाकारों ने Hindi भाषा का ही एक नवरूप निर्मित किया था। राष्ट्रीय स्वाधीनता संग्राम का दौर सन अठारह सौ सत्तावन से प्रारंभ माना जाता है, जब अंग्रेजी शासन सत्ता के शिकंजे में पूरी तरह जकड़ चुका था, मतलब पूरे अंग्रेज़ों ने हम पर आक्रमण किया था, तब विलियम कॉलेज की स्थापना हो चुकी थी, फोर्ट विलियम कॉलेज की जब, तथा परीक्षा में भी उत्तीर्ण होना अनिवार्य था। इसके लिए Hindi भाषा की ज़रूरत थी। यद्यपि इसी काल तक नागरी लिपि का प्रयोग हो चुका था, परंतु इस लिपि में फारसी और अरबी भाषा का ही प्रयोग होता था।
ये फलस्फूर्त उस उस लिए क्या माना जाया, जन जन चेतना लक्ष्य कर अपनी स्वार्थ सिद्धि के लिए Hindi के विकास का प्रयास अंग्रेजी सत्ता ने प्रारंभ कर दिया। मतलब सभी को Hindi कंपलसरी सीखना उन्होंने अंग्रेज़ों ने प्रारंभ कर दिया। अंग्रेजी का प्रभाव बढ़ता ही जा रहा था, जिसे देखकर भारतेंदु हरिश्चंद्र ने और महावीर प्रसाद जी द्विवेदी जी ने, विवाह का विवेकानंद जी ने, विद्वानों ने अंग्रेजी बढ़ते प्रभाव को देखा और उन्होंने क्या किया, भाषा का, अंग्रेजी भाषा का विरोध किया और और नारे के साथ आगे बढ़े कि अंग्रेजी शासक ने Hindi की शिक्षा पर जोर दिया। अब देर इस बात की थी कि Hindi भाषा को राष्ट्र की भाषा बनाने का सपना देखा जाने लगा था। इसी क्रम में तिलक का कथन है कि राष्ट्र संगठन के लिए आज ऐसी भाषा की आवश्यकता है जो सर्वत्र समझा जा सके, मतलब सभी देशों में, मतलब सभी राष्ट्रों में बोली जाए। Hindi एक राष्ट्रभाषा बन सकती है क्योंकि सुभाष चंद्र बोस और अनंत शयनम, अय्यंगार, मदन मोहन मालवीय, डॉक्टर राम मनोहर लोही लोहिया Hindi को ही राष्ट्रभाषा मानते थे। महात्मा गांधी का भी कहना था कि Hindi को ही हिंदुस्तान की राष्ट्रभाषा बनाने का गौरव प्रदान करे, क्योंकि Hindi बहुत ही सरल भाषा है, इसे सभी लोग समझ सकते हैं और बोल सकते हैं। Hindi को राष्ट्रभाषा बनाकर अपने हमने अपना कर्तव्य पालन करना चाहिए था और जोर शोर से Hindi का प्रचार प्रसार, मतलब प्रचार होने लगा, एडवर्टाइज होने लगा, कोने कोने में, पूरे देश में, सारे प्रदेशों में Hindi को, Hindi का ही प्रचार होने लगा। स्वतंत्रता आंदोलन के शुरुआत के साथ साथ Hindi नवजागरण का काल प्रारंभ होता है। जैसे कि सत्य तो यह है कि भारतेंदु और द्विवेदी युगीन कवियों ने अनेक राष्ट्रीय कविताएं लिखकर राष्ट्रीय आंदोलन को निखारा था, मतलब आगे बढ़ाया। किंतु 1920 के आसपास Hindi भाषा का वह संपन्न रूप सामने आया जिसे विश्व की किसी भाषा के समक्ष रखा जा सकता था। Hindi का राष्ट्रभाषा नामकरण भले ही बाद में हुआ हो, परंतु इसका राष्ट्रीय स्वरूप भारतेंदु और महावीर प्रसाद जी और द्विवेदी युग में ही उभर कर सामने आ गया था। भारतीय आर्य भाषा और Hindi नामक पुस्तक में डॉक्टर चटर्जी ने क्या कहा कि विभिन्न भाषाओं की लोकप्रियता, बोलने वालों की संख्या आदि पर गंभीरतापूर्वक विचार करने के बाद घोषित किया कि उक्त भाषाओं में Hindi का स्थान सबसे आगे है। वास्तव में Hindi ही भारत की भाषाओं का प्रतिनिधित्व कर सकती है और पंडित नेहरू ने भी प्रधानमंत्री के रूप में भी ही उन्होंने Hindi भाषा का ही समर्थन करते थे। निष्कर्षता यह है कि राष्ट्रभाषा के रूप में Hindi को ही अंग्रेजी शासक से ही स्वीकारा गया है।
इनके प्रचार से अनेकों भाषा विज्ञानों ने अपना अपना योगदान दिया है, परंतु इसे मान्यता बाद में मिली है। मतलब इम्पोर्टेंस कब मिली? बाद में मिली। Hindi संपूर्ण राष्ट्र की भाषा अतः संपूर्ण राष्ट्र की प्रशासनिक, सामाजिक तथा शैक्षणिक कार्यों में, शैक्षणिक मतलब एजुकेशन, सभी में Hindi को ही महत्व दिया गया है। राष्ट्रभाषा में जनता की आत्मा बसती है। भारतीय संविधान की आठवीं सूची में Hindi को ही राष्ट्रभाषा के रूप में घोषित किया गया है। और राष्ट्रभाषा संपूर्ण देश में भावनात्मक तथा सांस्कृतिक एकता का स्थापित करने का प्रधान साधन होती है। Hindi को साक्षर से लेकर निरक्षर तक प्रत्येक वर्ग का व्यक्ति सरलता से बोल सकता है और समझ सकता है और लिख भी सकता है। परंतु भारत देश जैसे देश में कई भाषा बोली जाती है, वहाँ पर भी Hindi को राष्ट्रभाषा का दर्जा दिया गया है। अतः राष्ट्रभाषा का महत्व सर्वोच्च है। यह भाषा संपूर्ण देश में भावनात्मक तथा सांस्कृतिक एकता स्थापित करने का प्रधान साधन होती है और भारत को यानी देश को एक एक सूत्र में बांधने के लिए भाषा की आवश्यकता होती है। वह भाषा कौन सी है? Hindi भाषा। तो स्टूडेंट्स, मैं आशा करती हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया हो आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने मित्रों को शेयर कीजिएगा। धन्यवाद। Thank you.